हम लोग participle और gerund बनाना सीखेंगे कि कैसे और क्या होता है ये। ओके, तो जब वर्ब फॉर्म को हम लोग एडजेक्टिव के रूप में इस्तेमाल करते हैं, वर्ब फॉर्म को जब एडजेक्टिव के रूप में इस्तेमाल करोगे तो वही क्या कहलाता है, participle कहलाता है। वर्ब को हम लोग एडजेक्टिव फॉर्म के रूप में यूज करते हैं, ठीक है ना। जैसे प्रेजेंट participle, सबसे पहला कि प्रेजेंट participle वर्ब के साथ I N G लगा करके जब हम लोग एडजेक्टिव फॉर्म बना लेते हैं तो उसको हम लोग प्रेजेंट participle बोलते हैं। It is used to indicate actions going और और इनकम्प्लीट। ये बेसिकली यूज किया जाता है किस लिए, कोई भी मतलब काम का होने के, मतलब होने के बारे में बताता है, जो कि या तो गोइंग ऑन चल रहा है या इनकम्प्लीट है। ओके, तो इस चीज को हम लोग इंडिकेट करते हैं थ्रू प्रेजेंट participle. ओके, तो कुछ एग्जाम्पल जैसे देखें, पहले तो आपको कै-, दिखाता हूं कैसे ये एडजेक्टिव का काम करता है। एग्जाम्पल है, I found a book in the library, मैंने एक किताब पाया लाइब्रेरी में। It was interesting. देखो इंटरेस्ट वर्ड से बनता है इंटरेस्टिंग। इंटरेस्ट वर्ड क्या है बताओ, वर्ब, लेकिन उसमें वर्ब में आईएनजी लग गया, इंटरेस्टिंग। अब हम लोग उसको कैसे जोड़ेंगे, तो एडजेक्टिव के रूप में उसको नाउन के सामने लिखेंगे। कैसे, I found an interesting book, मैंने एक किताब पाया, इंटरेस्टिंग बुक था वो, इन द लाइब्रेरी। किताब तो था मगर कैसा था, इंटरेस्टिंग। यही उसका क्वालिटी है और यही उसको, इसलिए उसको एडजेक्टिव फॉर्म बोलेंगे, है ना। क्या बोलेंगे, हालांकि वो ओरिजिनली वो क्या है, वर्ब है, लेकिन चूंकि वो नाउन के क्वालिटी को बताने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रेजेंट participle या एडजेक्टिव, सॉरी, हाँ, प्रेजेंट participle या एडजेक्टिव वर्ड्स कहेंगे, ठीक है ना। जैसे Neha saw a dog on the road, it was sleeping. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको, Neha saw a sleeping dog on the road, हाँ या ना, Neha saw a sleeping dog on the road.
सोते हुए कुत्ते को रोड पर देखा। डॉग तो है मगर कैसा? स्लीपिंग, है ना। Okay, Rishabh caught the thief, he was stealing money from the pocket. तो Rishabh caught the thief stealing money from the pocket, हम लोग ऐसे उसको जोड़ देंगे। क्या करेंगे? वर्ब के साथ उसको जोड़ देंगे। ऐसे भी कभी-कभी ऑब्जेक्ट के साथ भी उसको यूज किया जा सकता है। तो ये था प्रेजेंट participle, हम लोग इस तरीके से जोड़ते हैं। अब आइए past participle, that is verb का थर्ड फॉर्म। आप पढ़े होंगे प्रेजेंट, पास्ट और पास्ट participle, ओके, यानी कि वर्ब का थर्ड फॉर्म। इसको भी हम लोग एडजेक्टिव फॉर्म के रूप में इस्तेमाल करते हैं नाउन के आगे। ये कैसे? ऐसे तो जनरली हम लोग वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं टेंस के रूप, टेंस के फॉर्म में, पैसिव वॉइस के फॉर्म में उसका इस्तेमाल होता है, बट कभी-कभी इसको हम लोग एडजेक्टिव फॉर्म यानी कि नाउन के सामने भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। It indicates the work that has been completed. और ये एडजेक्टिव क्या इंडिकेट करता है कि जो काम जो है ना पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, माने कंप्लीट हो चुका है, उसी को हम लोग उसमें बताते हैं। जैसे the items were retrieved by the police, जो आइटम्स हैं वो पुलिस के द्वारा क्या किया गया है, रिट्रीव्ड कर लिया गया, मतलब जब्त कर लिया गया। दे वेयर स्टोलन, वो चुराए गए थे। तो stolen, steal, stole, stolen, verb का थर्ड फॉर्म है ये। लेकिन इसको हम लोग एडजेक्टिव फॉर्म में कैसे इस्तेमाल करेंगे? The stolen items, the stolen items, क्या करेंगे? आइटम्स के सामने स्टोलन को लिखेंगे। The stolen items were retrieved by the police. चुराया हुआ आइटम्स जब्त किया गया किसके द्वारा? पुलिस के द्वारा। क्लियर? तो यहां स्टोलन क्या है? Past participle. अगला, the carpenter fixed the chair. Carpenter ने चेयर को फिक्स कर दिया, मतलब ठीक ठाक कर दिया। तो ये चेयर क्या था? इट वाज ब्रोकन, टूटा हुआ था। ब्रोकन वर्ब का थर्ड फॉर्म, ब्रोकन क्या है? वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो हम लोग क्या करेंगे, उसको, अ, नाउन के सामने इसका इस्तेमाल करेंगे एडजेक्टिव बनाने के लिए। कैसे? The carpenter fixed the broken chair. क्या बोलेंगे बोलो? The carpenter fixed the broken chair. Chair है लेकिन कैसा है? ब्रोकन। यही उसका, इस माने इसी से पता चलता है उसके माने एडजेक्टिव फॉर्म का, किसका? चेयर का, है ना। They collected some mangoes, it was distributed.
They collected some mangoes, उन लोगों ने कुछ मैंगोज कलेक्ट किया। कैसा था ये? It was distributed, वो मैंगोज डिस्ट्रीब्यूट किया जा चुका था, मतलब वो बांटा जा चुका था। उसी मैंगोज को उन लोगों ने क्या किया? कलेक्ट किया। हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं? They collected some distributed mangoes. Distributed mango, mangoes तो हैं मगर कैसे? डिस्ट्रीब्यूटेड, जिनका क्या हो चुका है? डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है। क्लियर? इस तरह से ये पास्ट participle को बनाया जाता है। क्लियर है? अब देखिए परफेक्ट participle. देखो परफेक्ट participle में दोनों का इस्तेमाल होता है, that is present participle और पास्ट participle. प्रेजेंट participle मतलब हैविंग, वर्ब के साथ आईएनजी, हैव के साथ आईएनजी, प्रेजेंट participle और वर्ब का third form past participle, verb का थर्ड फॉर्म भी यहां इस्तेमाल किया जाता है। It indicates the differences between the two action, ये दो अलग-अलग एक्शन को डिफरेंशिएट करता है, मतलब उसके अंतर के बारे में बताता है। कैसे? जैसे देखो, my father read the book, मेरे पिता ने किताब को पढ़ा। My father read the book, मेरे पिता ने क्या पढ़ा? किताब पढ़ा। He returned it to the library, उन्होंने इसे लाइब्रेरी में वापस किया। हम लोग क्या कह सकते हैं इसको? हैविंग रेड द बुक, किताब पढ़कर, my father returned it to the library, मेरे पिता ने इसे कहां वापस किया बताओ? लाइब्रेरी में वापस किया, किताब पढ़कर। ओके, अच्छा, Leela finished her work, she went to bed. हम लोग इसको कैसे बना सकते हैं? हैविंग, हैविंग लगा करके V three, having finished her work, having finished her work, अपना काम समाप्त कर, लीला वेंट टू बेड। लीला कहां चली गई? बेड पे चली गई। और जैसे ही आप हैविंग वी थ्री लगा दिए वो परफेक्ट participle बन गया। क्लियर? एक और example, the student saw the teacher coming, they started reading the book. हम लोग क्या लिख सकते हैं? Having seen the teacher coming, teacher को आते देखकर, having seen the teacher coming comma the students started reading the book. Student लोग क्या करने लगे? किताब पढ़ने लगे। समझ में आया? तो ये था प्रेजेंट participle जिसमें वर्ब के साथ आईएनजी लगा करके हम लोग एडजेक्टिव बनाते हैं। पास्ट participle वर्ब का थर्ड फॉर्म बन करके होता है और परफेक्ट participle में हैविंग और वी थ्री लगा करके हम लोग इसको बनाते हैं। क्लियर? Gerund, अगला वर्ड है gerund. देखो participle से एडजेक्टिव फॉर्म तैयार किया जाता है और Gerund से वर्ब के साथ I N G लगा करके नाउन बनाया जाता है। ऐसे तो जैसे I am teaching, चाहे I am discussing, तो ये जो डिस्कसिंग है वर्ब के साथ I N G तो है, लेकिन ये वर्ब फॉर्म है, ये नाउन नहीं है। हम लोग क्या करते हैं, वर्ब के साथ I N G लगा करके जब नाउन फॉर्म बनाते हैं उसी को Gerund कहा जाता है। वर्ब के साथ I N G लगा करके जब नाउन फॉर्म बनता है, ठीक है ना, उसको नाउन फॉर्म में ला-, लाते हैं जब, तो उसको हम लोग Gerund कहते हैं। जैसे वर्ब के साथ I N G, okay, noun form बनता है। A gerund is a verb form using I N G. इसमें क्या इस्तेमाल होता है? I N G used as noun in a sentence. इसको हम लोग नाउन के रूप में इस्तेमाल करते हैं किसी भी सेंटेंस में। ओके, एग्जाम्पल देखो, I love to swim, ये जो टू स्विम है ये वर्ब है, ये क्या है बताओ? ये वर्ब है, I love to swim. लेकिन I love swimming, ये स्विमिंग क्या है बताइए? ये नाउन हो गया, ये वर्ब नहीं रहा। मुझे तैराकी पसंद है, स्विमिंग, ये क्या हो गया? नाउन हो गया, ये अब वर्ब नहीं रहा। उसी तरह से वन शुड वॉक, किसी भी व्यक्ति को वॉक करना चाहिए, it is a good exercise, it is a very good exercise. तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं? Walking, walking is a good exercise या walking is a very good exercise. तो वॉकिंग क्या हो गया? टहलना एक अच्छा क्या है, एक्सरसाइज है। तो टहलना क्या हो गया यहां पर? नाउन हो गया। हालांकि वो वर्ब है, लेकिन हम लोग किस रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं उसको, किस रूप में ला दिए? नाउन के फॉर्म में ला दिए। It is a crime to steal, ये माने अपराध है, चोरी करना अपराध है। तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे? स्टीलिंग। स्टील को क्या कर देंगे? Stealing is a crime. क्या लिखेंगे? Stealing is a crime. तो स्टीलिंग क्या हो गया? Gerund नाउन बन गया। क्लियर है? जैसे the wall is old, it needs paint, तो क्या बोल सकते हो आप लोग, बताओ इसको? The old wall, the old wall needs painting. Paint को क्या कर देंगे? ING. The old wall needs painting. तो पेंटिंग क्या हो गया यहां पर? क्या हो गया? नाउन फॉर्म में आ गया। और जैसे ही वो नाउन फॉर्म में हो गया तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे? Gerund कहेंगे। तो ये था participle और gerund. ओके।